Good morning everyone. Kids, English में आज हम लोग कोई रिवीजन वर्क नहीं करेंगे क्योंकि बहुत रिवीजन हो चुकी है। सारे बच्चों को सारे टॉपिक्स क्लियर हैं और अगर किसी को कुछ कमी लग रही है तो आपके पास बेटा सारा चीज़ राइट किया हुआ है, आप खुद से आप प्रैक्टिस करोगे। आज इंग्लिश में हम लोग एक एक्टिविटी करेंगे, थोड़ा सिलेबस से हटके करेंगे। इसमें आपका देखते हैं कि कितने बच्चों का ब्रेन शार्प है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे आप बॉक्स देख रहे हो, ये बॉक्सेस में क्या राइट किया हुआ है, लेटर्स राइट किए हुए हैं, ठीक है। तो इन लेटर्स में कुछ नेम छुपे हुए हैं जो आपको फाइंड करने हैं। कैसे? अपने आप दिखोगे तो मैं आपको आइडिया बता देती हूँ। यहाँ पे देखते हैं कि आज हमें क्या करना है इंग्लिश एक्टिविटी में, आज हमें क्या करना है। फाइंड these names, ये वाले name in the grid below, जो नीचे दिया गया है ना ये ग्रिड, तो इसमें आपको ये ये नाम जो राइट किए हुए हैं इसको क्या क्या करना है, फाइंड करना है। कैसे? जैसे नंबर वन में है अ मंथ, मंथ का नेम यहाँ पे कहाँ पे होगा, मंथ नेम आपको देखना है। अब देखिए सारे लेटर्स को रीड करते जाइए और आइडिया लगाते जाइए कि यहाँ पे कौन सा आपको मंथ नेम बन रहा है, ठीक है। जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जो भी बन रहा है आपको यहाँ से देखना पड़ेगा। इसमें टाइम तो लगेगा लेकिन आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो जैसे बेटा यहाँ से हम लोग देखते हैं, हाँ ये April, A P R I L, तो इसके स्पेलिंग भी आने चाहिए तभी ना आप इसको फाइंड कर पाओगे। तो इसको क्या करना है ना बेटा, हमें सर्कल कर देना है। आप लोग भी अपनी पेंसिल से कर लोगे, मैं एक ही सर्कल करूंगी, सारे नहीं करूंगी, ठीक है। बाकी के आपको अपने करने की कोशिश करनी है। तो ये हमारा क्या हो गया, मंथ नेम। नंबर टू में a natural thing. Natural thing क्या होती है ये आपको पढ़ाया गया ना, जिसे गॉड बनाते हैं, है ना। अब आपको देखना है नेचुरल थिंग्स कौन कौन सी होती है, पहले सोचिए और फिर उसी चीज़ को कोशिश करिए। ऐसे तो बेटा सन, मून, स्टार्स, है ना, तो रिवर्स, ये सब क्या है, गॉड ने बनाया है ना। तो इसमें से कोई नेम आपको अगर लगता है कि यहाँ पे हो सकता है तो आपको देखना है। यहाँ से सन बन रहा है, एस यू एन सन, तो ये इसको भी सर्कल कर लेना है। ये नंबर टू आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। थर्ड में है अ फेस्टिवल। फेस्टिवल किसे बोलते हैं? फेस्टिवल हम त्योहार को बोलते हैं, ठीक है बेटा। तो फेस्टिवल में कौन कौन से होती हैं, होते हैं? होली, दिवाली, ईद, दशहरा। तो इसमें कोई मिल रहा है आपको?
आ, ये देखिए यहाँ पे ई I D Eid, इसको सर्कल कर लेना है। ऐसे बेटा आपको ना फर्स्ट टाइम में हो सकता है थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन इसको करते जाना है क्योंकि इसको तो आपको लर्न करना नहीं है। ये आपके आ, बस एक आपका सिलेबस से हट के हम कुछ करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको ये एक्टिविटी दी गई है। एक बार में नहीं होगी तो सेकंड टाइम में बनाओ, थर्ड टाइम में बनाओ, इसको बनाना ज़रूर है, ठीक है बेटा। तो फेस्टिवल का नेम भी हो गया ईद, फोर्थ में है अ बुक। अब बुक का नेम देखना है आपको, बुक का नेम कहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है बेटा। बुक का नेम यहाँ पे आपको सारे लेटर्स इस ऐसे भी देख लेने हैं, ऐसे भी देख लेने हैं, ऐसे भी सब लाइन में देख लेना है। पहले ऐसे देखते हैं कि बुक का नेम मिल रहा है, B I B L E Bible, ठीक है बेटा। ये हमारी होली बुक है बाइबल, इसको भी सर्कल कर लेना है। जैसे गीता है, है ना, तो ऐसे ही बाइबल भी एक हमारी होली बुक है, इसको आप सर्कल कर लोगे क्योंकि इसके स्पेलिंग भी आने चाहिए, है ना, तभी ना करेंगे। नेक्स्ट है अ कंट्री, एक आपको कंट्री का नेम बताना है। कंट्री का नेम कौन सा हो सकता है? ये यहाँ पे लास्ट में आ रहा है जापान, ठीक है, इसको सर्कल कर लेना है, J A P A N Japan. ये क्या है, एक कंट्री का नेम है, राइट। नेक्स्ट है अ रिवर, एक रिवर का नेम बताना है इसमें, गंगा, यमुना, है ना, और भी बहुत बहुत सारे रिवर्स हैं। तो आप देखिए तो बेटा कौन सा आप रिवर यहाँ पे होगा, जैसे जी से गंगा होता है तो जी से जी ए एन जी ए, ये हो जाएगा गंगा, तो इसको सर्कल कर लेना है। ये रिवर का नेम हो गया। ऐसे आपका नॉलेज भी बढ़ जाएगा, है ना। तो जैसे रिवर का नेम आपको लर्न हो जाएगा, फेस्टिवल का नेम हो जाएगा, मंथ का नेम हो जाएगा, नेचुरल थिंग के बारे में पता चलेगा, एक होली बुक के बारे में पता चल गया आपको, है ना। तो कंट्री एंड नेक्स्ट है आर कंट्री, ठीक है। हमारे देश का नाम क्या है, हमारे देश का नाम क्या है, है ना बेटा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इंडिया, इंडिया कहाँ पे है, I N D I A India, इसको भी आपको सर्कल कर लेना है।
ठीक है बेटा? तो एक हमारे पास एक और बचा है यहाँ पे। क्लियर हो गया आठ नंबर तक? आ, यहाँ सिटी, अ सिटी, एक शहर का नेम है ना? शहर का नेम क्या होगा? ए जी आर ए, आगरा। इसको भी सर्कल कर लेना। बेटा देखो, ये पहली बार तो आपको थोड़ा सा लगेगा, लेकिन जैसे मैंने अभी डिस्कस सारे आंसर कर दिए हैं तो मैंने सर्कल जानबूझ के नहीं किया है, क्योंकि अगर सर्कल कर देंगे तब तो फिर आप बेटा वैसे ही कर लोगे ना। अब आपको क्या करना है, इंग्लिश कॉपी में से राइट करना है, उसके बाद ऐसे बॉक्स बना लेने हैं, जैसे भी आपसे बनेंगे, खुद से बनाना है तो यही सेम लेटर्स आपको राइट करने हैं एक एक बॉक्स में। अगर हो सके आपके पास प्लेन पेपर होगा तो उसमें ये बना लेना है, ठीक है। तो इसको बनाओगे और ऐसे ही सारी साइड्स में सेम लेटर्स राइट करोगे, तभी आप आपका जो नेम है कोई भी प्रॉपर बन पाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए इंडिया को ले लेते हैं, I N D I A India होता है ना, तो आपने यहाँ पे कुछ और लिख दिया तो नहीं बन पाएगा, है ना। इसलिए ध्यान से, इसीलिए मैंने लेटर्स थोड़े बड़े करके राइट किए हैं ताकि समझ में आ जाए आपको, ठीक है बच्चों। तो इसको जैसे ए जी ऐसे करके आपको भी राइट करने हैं और बॉक्स बना लेने हैं और उसके बाद इसको रीड करना है। तो उससे क्या होगा, आपकी रीडिंग भी अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या रीड है, रीड करना है मंथ का नेम है ना, नेचुरल थिंग्स, नेचुरल थिंग, ठीक है, festival, book, country, city, river, our country, ये सारे नेम हैं और इसी बॉक्स में इन्हीं लेटर्स में आपको मिल जाएंगे, ठीक है बेटा। कोशिश करना इसको आ, करने की, नहीं तो फिर हम एक बार फिर से अगर हमारे पास टाइम रहेगा, फ्री टाइम रहेगा सिलेबस कंप्लीट होने के बाद, तो हम बेटा ऑनलाइन भी इसे करेंगे, ठीक है। तो उसमें आप सारे बच्चे आंसर देंगे और मैं अगर किसी को नहीं भी समझ में आएगा तो हम एक और तरह की भी एक्टिविटी करेंगे, ओके।